So hello guys and welcome back to another video sarkari job all over india. दोस्तों एक और रिक्रूटमेंट लेकर के आप लोगों के लिए आ चुका हूँ। एंड दोस्तों ये जो रिक्रूटमेंट जो निकाली है दोस्तों indian army रैली निकल के फॉर्म निकल के आ चुके हैं। एंड दोस्तों ये जो फॉर्म निकले दोस्तों एएमसी के लिए निकले, जैसे आपको पता ही है एएमसी मतलब आर्मी मेडिकल कॉर्प्स के लिए निकल के आई है, सोल्जर टेक्निकल के लिए निकल के आई है एंड क्लर्क के लिए ये पोस्ट निकल के आई है। दोस्तों इसमें जो एज मांगी गई है दोस्तों साढ़े सत्रह से लेकर के तेईस साल तक अप्लाई कर सकेंगे। अगर आपकी एज साढ़े सत्रह हो चुकी है तो भी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आपकी एज तेईस साल के अंदर है या तेईस साल तक हो अभी आप, तो आप अप्लाई कर सकेंगे। दोस्तों सैलरी जो इसमें मिलने वाली है दोस्तों अलग अलग पोस्ट वाइज होती है, जैसे आपको पता ही है। तो मिनिमम सैलरी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है दोस्तों इक्कीस हज़ार से लेकर के सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक जाती है। तो दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म इसके स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप भी आवेदन करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पहले पूरा देखिएगा। एंड दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए एंड साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल में सेट कर दीजिए ताकि लेटेस्ट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सकेगी। एंड दोस्तों हम बढ़ते हैं अभी ऑफिशियल वेबसाइट में। तो दोस्तों ये रही मेरी ऑफिशियल वेबसाइट। तो दोस्तों इसमें आपको मैं बताता हूँ थोड़ी सी डिटेल जो कि आपको पता होनी चाहिए। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है indian army ने एक और रिक्रूटमेंट निकाल चुकी है। एंड दोस्तों जो इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है दसवीं प्लस बारहवीं मांगी गई है। एंड दोस्तों अगर पोस्ट नेम की बात करें तो उसमें सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट जो कि आर्मी मेडिकल कॉर्प्स के अंदर आता है, जिसको हम लोग ए एम सी बोलते हैं। एंड दोस्तों क्लर्क के लिए पोस्ट निकल के आई है and soldier D pharma and technical के लिए भी पोस्ट निकल के आ रखी है। तो दोस्तों जॉब लोकेशन होने वाली है जो सिलेक्शन के बाद आप लोगों की, तो दोस्तों वो ऑल ओवर इंडिया कहीं पे भी हो सकती है। ठीक है दोस्तों, अगर सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो जैसे आपको पता ही है पहले फिजिकल होता है, फिर मेडिकल भी होता है एंड दोस्तों रिटन एग्जाम भी होता है। तो दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसकी ओपनिंग डेट आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी पड़ेगी। इसके आठ अगस्त से इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं एंड लास्ट डेट जो होने वाली है बाईस सितंबर तक की होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको अप्लाई करना है तो बाईस सितंबर से पहले इसके ऑनलाइन में जाके, ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट में जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसका बारे में अभी आपको मैं थोड़ी देर में बताने वाला हूँ कि कहाँ से आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों अगर नेम ऑफ द पोस्ट अगर जैसे मैंने आपको बता दिया था, soldier clerk, soldier store keeper, technical invest inventory management, soldier D pharma, nursing assistant के लिए निकल के आ रखी है पोस्ट। एंड दोस्तों अगर एज लिमिट की बात करें तो अठारह से तेईस साल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। वैसे भी दोस्तों साढ़े सत्रह से स्टार्ट हो जाती है एज अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। अगर आप साढ़े सत्रह के हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं सैलरी की, तो दोस्तों इसमें आपको जैसे मैंने पहले बता दिया था इक्कीस हज़ार से लेकर के सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक तो मिल जाती है दोस्तों इसमें सैलरी। एंड दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो फिजिकल, रिटन, मेडिकल एग्जाम होते हैं एंड आखिरी में जो मेरिट में जिसका भी नाम आता था वो सिलेक्ट हो जाता है। तो दोस्तों स्टेप्स क्या होंगे इसके अप्लाई करने के लिए, तो दोस्तों आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट में जाना पड़ेगा, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे मिल जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट के नीचे आने के बाद मैं आपको अभी खोल के दिखाने वाला हूँ, जो कि एंड दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। तो दोस्तों इसके ऑनलाइन आवेदन होने वाले, इसके कोई भी ऑफलाइन फॉर्म नहीं होने वाले। पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों कोई भी ऑफलाइन फॉर्म ऐसी समझ के मत चले जाना, वरना आपके लिए दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन अगर आप पढ़ना चाहते हैं, जो कि मैं अभी खोल के दिखा देता हूँ। दोस्तों ये रहा इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि आप देख सकते हैं, Indian army rally notification, candidate of Dausa सवाई मोदरपुर, ठीक है दोस्तों। एंड दोस्तों अगर आप देखना चाहते हो तो दोस्तों ये अलवर के लिए निकल के आ रखी है पोस्ट। एंड दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों all eligible candidate of Dausa, Sawai Madhopur, Dholpur, ठीक है दोस्तों, करौली, अलवर एंड भरतपुर। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं ये जो डिस्ट्रिक्ट है इन लोगों के लिए फॉर्म निकल के आ चुकी है। एंड आर्मी मेडिकल कॉप्स के लिए निकल के आ रखी है। एंड दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो देख सकते हैं दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो कि स्टार्ट हो जाएंगे आठ अगस्त से लेकर के बाईस सितंबर तक के। तो दोस्तों अब हम लोग थोड़ी सी डिटेल में बात कर लेते हैं इसके बारे में कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट जो कि आर्मी मेडिकल कॉप्स के अंदर आ रहा है, तो दोस्तों इसके लिए साढ़े सत्रह से तेईस साल चाहिए होगी। वैसे सभी पोस्ट के लिए भी इतना ही चाहिए। सोल्जर डी फार्मा में उन्नीस से पच्चीस साल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सोल्जर क्लर्क के लिए दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं टेक्निकल एंड यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट के लिए दोस्तों अगर आपकी एज इनके बीच में आ रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं नाइनटीन नाइन्टी सेवन से दो हज़ार तीन के बीच में अगर आपकी एज है, मतलब आपका डेट ऑफ बर्थ है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें हाइट जो मांगी गई है दोस्तों सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए एक सौ सत्तर मांगी गई है सेंटीमीटर। एंड दोस्तों क्लर्क के लिए दोस्तों one sixty two and one seventy soldier D pharma के लिए। तो वैसी वेट अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे पचास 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 हर एक के लिए मांगी गई है। एंड दोस्तों अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन की थोड़ी बात कर लेते हैं तो दसवीं मतलब बारहवीं अगर पास अगर आप हो चुके हो एंड दोस्तों अगर आपके पास physics chemistry and biology subject है एंड इंग्लिश सब्जेक्ट है विद मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स, ठीक है, अगर आपके सभी टोटल में अगर पचास परसेंट से ऊपर है या पचास परसेंट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड दोस्तों हर एक सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट से ऊपर होने चाहिए। तो दोस्तों आप पहले कैलकुलेट कर लीजिए एंड उसके बाद आप अप्लाई भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसमें एक और कैटेगरी भी है दोस्तों, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ठीक है दोस्तों, physics chemistry and botany zoology and English अगर आपके पास है विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स हंड्रेड में से एंड चालीस परसेंट मार्क्स हर एक सब्जेक्ट में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वैसे ही सोल्जर क्लर्क के लिए भी दोस्तों देख सकते हैं सिक्सटी परसेंट मार्क्स मांगी गई है, ठीक है दोस्तों, आर्ट साइंस कॉमर्स आप किसी से भी पास हो, ठीक है। एंड दोस्तों पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए हर एक सब्जेक्ट में, इसमें थोड़ा अलग क्राइटेरिया है तो दोस्तों दोस्तों आप देख सकते हैं। एंड सोल्जर डी फार्मा के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों साइंस स्ट्रीम होनी चाहिए आपके पास एंड फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होनी चाहिए विद पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है दोस्तों, and with fifty percent marks in B pharma, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आप डिटेल यहाँ पे पढ़ सकते हैं। बाकी और भी डिटेल अगर आप देखना चाहते हो तो कल ही देख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर मैं पढ़ने बैठूंगा तो दोस्तों बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। तो बाकी जैसे आप देख सकते हैं फिजिकल फिटनेस टेस्ट आर्मी जो रैली भी जब होगी आपकी, मतलब दौड़ भाग होगा, तो उसमें देखो दोस्तों पाँच मिनट तीस सेकंड के अंदर आने पर आपको साठ मार्क्स मिलते हैं एंड फाइव फोर्टी फाइव तक पहुँचने में आपको फोर्टी एट मार्क्स और उसके बाद अगर आप पहुँचेंगे तो फेल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा डिटेल नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। बाकी मैं आपको सीधा बता देता हूँ कि आपको अब अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों यहाँ पे इनकी एक और वेबसाइट मैंने दे रखी है अप्लाई लिंक में, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा एंड ये वेबसाइट खुल जाएगी। सिंपली आपको जो ये लिखा होगा यहाँ पे आपको सिंपली ये लिख देना पड़ेगा। एंड अगर आप चाहते हैं कि दोस्तों आपके लिए डिटेल वीडियो बनाऊँ कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप नोटिफिकेशन चेक कर लीजिए अगर आप करना चाहते हैं। अगर आप दोबारा चेक करना चाहते हो तो यहाँ से भी कर सकते हैं दोस्तों। बाकी मैं आपको पहले बता देता हूँ कि अप्लाई कैसे करते हैं। तो दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन के लिए यहाँ पे J C O R अप्लाई लॉगिन में क्लिक कर देना होगा आपको। एंड दोस्तों इसको क्लिक करने के बाद आपका एक और पेज खुल जाएगा, जिसमें जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड जो बंदे हैं पहले से जो जिनका पंजीकरण हो चुका है तो दोस्तों वो यहाँ से user name and password and captcha डाल के सेम टू सेम जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसको डाल के आप लॉगिन करके सीधा अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो न्यू रजिस्ट्रेशन है, अगर आप चाहते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर एक वीडियो बनाऊँ पूरी डिटेल, तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, मैं आपके लिए बना दूंगा, कोई नहीं वीडियो नहीं। एंड दोस्तों अगर आपको अप्लाई करना है तो आप यहाँ से पहले रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। अगर आप पहली बार आए इस वेबसाइट में तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन करने के बाद सीधा आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। And thank you guys for watching this video, I hope you like it.